Good morning friends, edushala में आपका स्वागत है। हम लोग lucent की सीरीज कर रहे थे जिसमें पॉलिटी चल रहा था। ये पॉलिटी का भाग दस है। इससे पहले के वीडियो आप प्ले लिस्ट में जाकर देख सकते हैं और प्लीज़ चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर करें। आज हम लोग देखेंगे संविधान के महत्वपूर्ण अनुच्छेद। ठीक है, तो चलिए शुरुआत करते हैं संविधान के कुछ महत्वपूर्ण अनुच्छेद। अनुच्छेद एक, यह घोषणा करता है कि भारत राज्यों का संघ है। तो अनुच्छेद वन में क्या है? भारत राज्यों का संघ है। अनुच्छेद दो देख लेते हैं। नए राज्य के प्रवेश या स्थापना का प्रावधान अनुच्छेद दो में किया गया है। अनुच्छेद तीन, संसद विधि द्वारा नए राज्य बना सकती है तथा पहले से अवस्थित राज्यों के क्षेत्रों, सीमाओं एवं नामों में परिवर्तन कर सकती है। ये अनुच्छेद तीन के द्वारा उल्लेखित है। अनुच्छेद पाँच में देख लेते हैं। संविधान के प्रारंभ होने के समय भारत में रहने वाले वे सभी व्यक्ति यहाँ के नागरिक होंगे जिनका जन्म भारत में हुआ हो, जिनके पिता या माता भारत के नागरिक हों या संविधान के प्रारंभ के समय से भारत में रह रहे हों। तो ऐसा अनुच्छेद पाँच में वर्णित है। नेक्स्ट देखते हैं अनुच्छेद तिरपन। संघ की कार्यपालिका सब, सब संबंधी शक्ति राष्ट्रपति में निहित होगी। तो अनुच्छेद तिरपन के द्वारा संघ की जो कार्यपालिका संबंधी शक्ति है वो राष्ट्रपति में निहित रहेगी। अनुच्छेद चौंसठ देख लेते हैं। उपराष्ट्रपति राज्यसभा का पदेन अध्यक्ष होगा। नेक्स्ट अनुच्छेद है चौहत्तर। इसके अनुसार एक मंत्री परिषद होगी जिसके सिर शीर्ष पर प्रधानमंत्री रहेगा, जिसकी सहायता एवं सुझाव के आधार पर राष्ट्रपति अपने कार्य संपन्न करेगा। राष्ट्रपति मंत्रिपरिषद के लिए किसी सलाह के पुनर्विचार को आवश्यक समझ सकता है, पर पुनर्विचार के पश्चात दी गई सलाह के अनुसार वह कार्य करेगा। इससे संबंधित किसी विवाद की परीक्षा किसी न्यायालय में नहीं की जाएगी। तो अनुच्छेद चौहत्तर मंत्रिपरिषद से संबंधित है। नेक्स्ट अनुच्छेद देख लेते हैं छिहत्तर। राष्ट्रपति द्वारा महान्यायवादी की नियुक्ति की जाएगी। तो अनुच्छेद छिहत्तर के द्वारा राष्ट्रपति महान्यायवादी की नियुक्ति करेगा। अनुच्छेद अठहत्तर, प्रधानमंत्री का यह कर्तव्य होगा कि वह देश के प्रशासनिक एवं विधायी मामलों तथा मंत्रिपरिषद के निर्णयों के संबंध में राष्ट्रपति को सूचना दे, यदि राष्ट्रपति इस प्रकार की सूचना प्राप्त करना आवश्यक समझे। नेक्स्ट है अनुच्छेद छियासी। इसके अंतर्गत राष्ट्रपति द्वारा संसद को संबोधित करने तथा संसद भेजने के अधिकार का उल्लेख है। नेक्स्ट है अनुच्छेद नवासी, राज्यसभा के सभापति एवं उपसभापति। अनुच्छेद 108 देख लेते हैं। यदि किसी विधेयक के संबंध में दोनों सदनों में गतिरोध उत्पन्न हो तो संयुक्त अधिवेशन का प्रावधान है। तो अनुच्छेद 108 संयुक्त अधिवेशन से संबंधित है। नेक्स्ट है अनुच्छेद 110, यह धन विधेयक को इसमें परिभाषित किया गया है। तो 110 धन विधेयक से संबंधित है। नेक्स्ट देखते हैं अनुच्छेद 111, इसमें क्या है? संसद के दोनों सदनों द्वारा पारित विधेयक राष्ट्रपति के पास जाता है। राष्ट्रपति उस विधेयक को सम्मति प्रदान कर सकता है या अस्वीकृत अस्वीकृत कर सकता है। वह संदेश के साथ या बिना संदेश के संसद को उस पर विचार, पुनर्विचार के लिए भेज सकता है। पर यदि दोबारा विधेयक को संसद द्वारा राष्ट्रपति के पास भेजा जाता है तो उसे अस्वीकृत नहीं करेगा। तो ऐसा 111 में वर्णित है। नेक्स्ट देखते हैं 112 अनुच्छेद। प्रत्येक वित्तीय वर्ष हेतु राष्ट्रपति द्वारा संसद के समक्ष बजट पेश किया जाएगा। तो अनुच्छेद 112 के तहत बजट का प्रावधान है। नेक्स्ट है अनुच्छेद 123, संसद के अवकाश में राष्ट्रपति को अध्यादेश जारी करने का अधिकार है जब सत्र नहीं चलने की स्थिति में हो। तो वन टू थ्री जो अनुच्छेद है वो राष्ट्रपति के अध्यादेश से संबंधित है। अनुच्छेद 124, इस, इसके अंतर्गत सर्वोच्च न्यायालय के गठन का वर्णन है। तो वन टू फोर अनुच्छेद वन टू फोर एक सौ चौबीस सर्वोच्च न्यायालय के गठन से संबंधित है। अनुच्छेद एक सौ उनतीस देख लेते हैं। सर्वोच्च न्यायालय एक अभिलेख न्यायालय है, ऐसा अनुच्छेद एक सौ उनतीस के तहत वर्णित है। नेक्स्ट है अनुच्छेद 148, नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक की नियुक्ति राष्ट्रपति द्वारा की जाएगी। तो अनुच्छेद 148 में सीएजी के स्थाप की नियुक्ति की बात की गई है, नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक की नियुक्ति जो राष्ट्रपति के द्वारा किया जाता है। नेक्स्ट अनुच्छेद है एक सौ तिरसठ, इसमें राज्यपाल के कार्यों में सहायता एवं सुझाव देने के लिए राज्यों में एक मंत्रिपरिषद एवं इसके शीर्ष पर मुख्यमंत्री होगा, पर राज्यपाल के स्वविवेक संबंधी कार्यों में वह मंत्रिपरिषद के सुझाव लेने के लिए बाध्य नहीं होगा। ये एक सौ तिरसठ के द्वारा वर्णित है। नेक्स्ट देखते हैं एक सौ उनहत्तर, राज्यों में विधान परिषदों की रचना या उनकी समाप्ति विधानसभा द्वारा बहुमत से पारित प्रस्ताव तथा संसद द्वारा इसकी स्वीकृति से संभव है। तो 169 में राज्यों में विधान परिषद की रचना और उसकी समाप्ति से संबंधित है। नेक्स्ट अनुच्छेद 200 देख लेते हैं। राज्यों की विधायिका द्वारा पारित विधेयक राज्यपाल के समक्ष प्रस्तुत किया जाएगा। वह इस पर अपनी सम्मति दे सकता है या इसे अस्वीकृत कर सकता है। वह इस विधेयक को संदेश के साथ या बिना संदेश के पुनर्विचार हेतु विधायिका को वापस भेज सकता है, पर पुनर्विचार के बाद दोबारा विधेयक आ जाने पर इसे अस्वीकृत नहीं कर सकता। इसके अतिरिक्त वह विधेयक को राष्ट्रपति के पास पुनर्विचार विचार के लिए भेज सकता है। नेक्स्ट है अनुच्छेद 213 इसमें राज्य विधायिका के सत्र में नहीं रहने पर राज्यपाल द्वारा अध्यादेश जारी कर सकता है। तो 213 जो है राज्यपाल के अध्यादेश जारी करने से संबंधित अनुच्छेद है। अनुच्छेद 214 देखते हैं, सभी राज्यों के लिए उच्च न्यायालय की व्यवस्था होगी। तो उच्च न्यायालय की व्यवस्था अनुच्छेद 214 के अनुसार। अनुच्छेद 226 मूल अधिकारों के प्रवर्तन के लिए उच्च न्यायालय को लेख जारी करने की शक्तियाँ दी गई है। नेक्स्ट है अनुच्छेद 233 जिला न्यायाधीशों की नियुक्ति द्वारा, नियुक्ति राज्यपाल द्वारा उच्च न्यायालय के परामर्श से की जाएगी। तो ये है 233 के तहत कि जिला न्यायाधीशों की जो नियुक्ति होगी वो राज्यपाल द्वारा उच्च न्यायालय के परामर्श से की जाएगी। नेक्स्ट अनुच्छेद है 235 उच्च न्यायालय का नियंत्रण अधीनस्थ न्यायालयों पर रहेगा। नेक्स्ट अनुच्छेद देख लेते हैं दो सौ उनचालीस, केंद्र शासित प्रदेशों का प्रशासन राष्ट्रपति द्वारा होगा। वह यदि उचित समझे तो बगल के किसी राज्य के राज्यपाल को इसके प्रशासन का दायित्व सौंप सकता है या एक प्रशासक की नियुक्ति कर सकता है। तो दो सौ उनचालीस अनुच्छेद केंद्र शासित प्रदेशों के प्रशासन से संबंधित है। नेक्स्ट है दो सौ तिरालीस, अनुच्छेद दो सौ तिरालीस, इसमें पंचायत एवं नगरपालिका के गठन, संरचना, आरक्षण, शक्तियाँ, प्राधिकार एवं उत्तरदायित्व से संबंधित प्रावधान दिया गया है। तो अनुच्छेद दो सौ तिरालीस में पंचायत और नगरपालिका के गठन से संबंधित है। नेक्स्ट है अनुच्छेद 245, संसद संपूर्ण देश या इसके किसी हिस्से के लिए तथा राज्य विधानपालिका अपने राज्य या इसके किसी हिस्से के लिए कानून बना सकती है। नेक्स्ट अनुच्छेद देख लेते हैं 248, विधि निर्माण संबंधी अवशिष्ट शक्तियां संसद में निहित हैं। तो 248 अवशिष्ट शक्तियां से संबंधित हैं। नेक्स्ट है दो सौ उनचास, अनुच्छेद दो सौ उनचास, इसमें राज्यसभा विशेष बहुमत द्वारा राज्य सूची के किसी विषय पर लोकसभा को एक वर्ष के लिए कानून बनाने के लिए अधिकृत कर सकती है यदि वह इसे राष्ट्रहित में आवश्यक समझे। ठीक है, दो सौ उनचास में राज्यसभा को विशेष अधिकार प्राप्त है जो राज्य सूची के किसी भी विषय पर लोकसभा को एक वर्ष के लिए कानून बनाने के लिए अधिकृत कर सकती है।
ये राष्ट्र हित में अगर वो समझे, आवश्यक समझे। नेक्स्ट है अनुच्छेद दो सौ बासठ, ये अंतर्राज्यीय नदियों या नदी घाटियों के जल के वितरण एवं नियंत्रण से संबंधित विवादों के लिए संसद विधि द्वारा निर्णय कर सकती है। दो सौ बासठ है अंतर्राज्यीय नदियों या नदी घाटियों से संबंधित। दो सौ तिरसठ देख लेते हैं अनुच्छेद दो सौ तिरसठ, केंद्र राज्य संबंधों में विवादों का समाधान करने एवं परस्पर सहयोग के क्षेत्रों के विकास के उद्देश्य से राष्ट्रपति एक अंतर्राज्यीय परिषद की स्थापना कर सकता है। तो अनुच्छेद दो सौ तिरसठ अंतर्राज्यीय परिषद की स्थापना से संबंधित है। नेक्स्ट देख लेते हैं दो सौ अनुच्छेद दो सौ छियासठ, यह भारत की संचित निधि संबंधित है। भारत की संचित निधि जिसमें सरकार की सभी मौद्रिक अवशिष्टियाँ एकत्र रहेगी, विधि सम्मत प्रक्रिया के बिना इससे कोई भी राशि नहीं निकाली जा सकती है। नेक्स्ट है अनुच्छेद दो सौ सड़सठ, टू सिक्स सेवन, इसके द्वारा संसद विधि द्वारा एक आकस्मिक निधि स्थापित कर सकती है जिसमें अकस्मात उत्पन्न परिस्थितियों के लिए राशि एकत्र की जाएगी। तो अनुच्छेद दो सौ सड़सठ आकस्मिक निधि से संबंधित है। नेक्स्ट अनुच्छेद में आते हैं तो ये अनुच्छेद दो सौ पचहत्तर, ये केंद्र द्वारा राज्यों को सहायक अनुदान दिए जाने का प्रावधान करता है। तो अनुच्छेद दो सौ पचहत्तर केंद्र द्वारा राज्यों को सहायक अनुदान दिए जाने का प्रावधान करता है। नेक्स्ट है अनुच्छेद दो सौ अस्सी, राष्ट्रपति हर पाँचवें वर्ष एक वित्त आयोग की स्थापना करेगा जिसमें अध्यक्ष के अतिरिक्त चार अन्य सदस्य होंगे तथा जो राष्ट्रपति के पास केंद्र एवं राज्यों के बीच करों के वितरण का संबंध में अनुशंसा करेगा। तो अनुच्छेद दो सौ अस्सी वित्त आयोग से संबंधित है। नेक्स्ट है अनुच्छेद तीन सौ क, राज्य किसी भी व्यक्ति को उसकी संपत्ति से वंचित नहीं करेगा। पहले यह प्रावधान मूल अधिकारों के अंतर्गत था, पर संविधान के चौवालीसवें संशोधन उन्नीस सौ अठहत्तर द्वारा इसे अनुच्छेद तीन सौ क में एक समान वैधानिक कानूनी अधिकार के रूप में अवस्थित किया गया। तो तीन सौ क जो है वो संपत्ति के अधिकार से संबंधित है। नेक्स्ट देख लेते हैं अनुच्छेद तीन सौ बारह। तीन सौ बारह में क्या है? राज्यसभा विशेष बहुमत द्वारा नई अखिल भारतीय सेवाओं की स्थापना की अनुशंसा करेगा। तो तीन सौ बारह नई अखिल भारतीय सेवाओं की स्थापना से संबंधित है। नेक्स्ट है तीन सौ पंद्रह, संघ एवं राज्य के लिए एक लोक सेवा आयोग का स्थापना की जाएगी। तीन सौ पंद्रह में एक लोक सेवा आयोग की स्थापना संबंधित है।
अनुच्छेद 324 चुनावों के पर्यवेक्षण, निर्देशन एवं नियंत्रण संबंधी समस्त शक्तियां चुनाव आयोग में निहित रहेंगी। तो 324 चुनाव से निर्वाचन आयोग से संबंधित है। नेक्स्ट है तीन सौ अनुच्छेद 326, ये लोकसभा तथा विधानसभाओं में चुनाव वयस्क मताधिकार के आधार पर होगा। तो 326 में वयस्क मताधिकार के बारे में उल्लेख है। अनुच्छेद 330 देख लेते हैं। लोकसभा में अनुसूचित जाति एवं जनजातियों के लिए आरक्षण का प्रावधान है। तो अनुच्छेद 330 में लोकसभा की बात करेगा, एस सी एस टी के आरक्षण से संबंधित है। नेक्स्ट है अनुच्छेद 331, ये आंग्ल भारतीय समुदाय के लोगों का राष्ट्रपति द्वारा लोकसभा में मनोनयन संभव है यदि वह समझे कि उसका उचित प्रतिनिधित्व नहीं है। तो 331 में आंग्ल भारतीय समुदाय के लोगों का लोकसभा में मनोनयन से संबंधित है, ये राष्ट्रपति के द्वारा किया जाता है। नेक्स्ट अनुच्छेद देख लेते हैं, अनुच्छेद तीन सौ बावन। तीन सौ बावन में अनुच्छेद अनुसूचित जाति एवं जात जनजातियों का विधानसभा में आरक्षण था, आरक्षण का प्रावधान है। तो 332 में विधानसभा में एस सी एस टी का प्रावधान के आरक्षण का प्रावधान है। नेक्स्ट देख लेते हैं अनुच्छेद 333, ये आंग्ल भारतीय समुदाय के लोगों का विधानसभा में मनोनयन है। नेक्स्ट है अनुच्छेद 335, अनुसूचित जाति, जनजाति एवं पिछड़ा वर्ग के विभिन्न सेवाओं में पदों का आरक्षण का प्रावधान है 335 के द्वारा। 335 के द्वारा एस सी, एस टी तथा ओ बी सी, बी सी के लिए विभिन्न सेवाओं में पदों पर आरक्षण का प्रावधान है 335 के द्वारा। नेक्स्ट है अनुच्छेद 338, राष्ट्रीय अनुसूचित जाति आयोग से संबंधित है। नेक्स्ट है अनुच्छेद 338 क, राष्ट्रीय अनुसूचित जनजाति आयोग से संबंधित है। 338 अनुसूचित जाति से संबंधित है और 338 क अनुसूचित जनजाति से संबंधित, ठीक है। नेक्स्ट है अनुच्छेद 340, ये पिछड़े वर्ग की दशाओं के अन्वेषण के लिए आयोग की नियुक्ति 340 में। नेक्स्ट है अनुच्छेद 343, यह संघ की आधिकारिक भाषा देवनागरी लिपि में लिखी गई हिंदी होगी। संघ की आधिकारिक भाषा देवनागरी लिपि में लिखी गई हिंदी होगी, ये 343 में वर्णित है। नेक्स्ट अनुच्छेद देख लेते हैं, अनुच्छेद 347, यदि किसी राज्य में पर्याप्त संख्या में लोग किसी भाषा को बोलते हों और उनकी आकांक्षा हो कि उनके द्वारा बोली जाने वाली भाषा को मान्यता दी जाए तो इसकी अनुमति राष्ट्रपति दे सकता है। ठीक है, तो ये था अनुच्छेद तीन सौ सैंतालीस। नेक्स्ट देखते हैं तीन सौ इक्यावन। देखते हैं अनुच्छेद तीन सौ इक्यावन। यह संघ का कर्तव्य होगा कि वह हिंदी भाषा का प्रसार एवं उत्थान करे ताकि वह भारत की मिश्रित संस्कृति के सभी अंगों के लिए अभिव्यक्ति का माध्यम बने। नेक्स्ट अनुच्छेद तीन सौ बावन, राष्ट्रपति द्वारा आपात स्थिति की घोषणा। यदि वह समझता हो कि भारत या उसके किसी भाग की सुरक्षा युद्ध, बाह्य आक्रमण एवं सैन्य विद्रोह के फलस्वरूप खतरे में है, तो तीन सौ बावन अनुच्छेद राष्ट्रपति के आपातकाल की घोषणा संबंधित है। नेक्स्ट है अनुच्छेद तीन सौ पचपन, इसमें बाह्य आक्रमण और आंतरिक अशांति से राज्य की रक्षा करने का संघ का कर्तव्य का उल्लेख किया गया है। तो अनुच्छेद तीन सौ पचपन में बाह्य आक्रमण और आंतरिक अशांति से राज्य की रक्षा करने का संघ का कर्तव्य का उल्लेख है। ठीक है, नेक्स्ट देख लेते हैं अनुच्छेद तीन सौ छप्पन। तीन सौ छप्पन इसमें क्या है, यदि किसी राज्य के राज्यपाल द्वारा राष्ट्रपति को यह रिपोर्ट दी जाए कि उस राज्य में संवैधानिक तंत्र असफल हो गया है तो वहाँ राष्ट्रपति शासन लागू किया जा सकता है। तो अनुच्छेद तीन सौ छप्पन राष्ट्रपति शासन से संबंधित है। नेक्स्ट है अनुच्छेद तीन सौ साठ, यदि राष्ट्रपति यह समझता है कि भारत या इसके किसी भाग की वित्तीय स्थिरता तथा साख खतरे में है तो वह वित्तीय आपात स्थिति की घोषणा कर सकता है। तो अनुच्छेद तीन सौ साठ वित्तीय आपात से संबंधित है। नेक्स्ट देखते हैं अनुच्छेद तीन सौ पैंसठ, यदि कोई राज्य केंद्र द्वारा भेजे गए किसी कार्यकारी निर्देश का पालन करने में असफल रहता है तो राष्ट्रपति द्वारा यह समझना, समझा जाना विधि सम्मत होगा कि उस राज्य में संविधान तंत्र के अनुरूप प्रशासन चलाने की स्थिति में नहीं है और वहाँ राष्ट्रपति शासन लागू होगा। ठीक है, नेक्स्ट अनुच्छेद देख लेते हैं तीन सौ अड़सठ, संसद को संविधान के किसी भी भाग में संशोधन का अधिकार है करने का। तो तीन सौ अड़सठ संशोधन से संबंधित अधिकार से संबंधित है। नेक्स्ट देखते हैं अनुच्छेद तीन सौ सत्तर, इसके अंतर्गत जम्मू और कश्मीर की विशेष स्थिति का वर्णन है जो कि अब हटा दिया गया है। नेक्स्ट है अनुच्छेद तीन सौ इकहत्तर, कुछ राज्यों के विशेष क्षेत्रों के विकास के लिए राष्ट्रपति बोर्ड स्थापित कर सकता है, जैसे महाराष्ट्र, गुजरात, नागालैंड, मणिपुर इत्यादि। नेक्स्ट अनुच्छेद तीन सौ चौरानवे क, इसके द्वारा राष्ट्रपति अपने अधिकार के अंतर्गत इस संविधान का हिंदी भाषा में अनुवाद कराएगा।
और नेक्स्ट देख लेते हैं तीन सौ पंचानवे अनुच्छेद तीन सौ पंचानवे में भारतीय स्वतंत्रता अधिनियम उन्नीस सौ सैंतालीस, भारत सरकार अधिनियम उन्नीस सौ तिरपन तथा इनके अन्य पूरक अधिनियमों को, जिसमें प्रिवी काउंसिल क्षेत्राधिकार अधिनियम शामिल नहीं है, यहाँ रद्द किया जाता है। तो इस तरह हम लोगों ने संविधान के मुख्य अनुच्छेद, महत्वपूर्ण अनुच्छेद जो हैं वो देखा। अब नेक्स्ट वीडियो में हम लोग संविधान में किए गए प्रमुख संशोधन को लेके मिलेंगे, ठीक है। तो प्लीज़ वीडियो को लाइक, सब्सक्राइब एंड शेयर करें और ज़्यादा से ज़्यादा इसे शेयर करने का प्रयास करें। ओके।